क्या आपको पता है कि दुनिया में एक ऐसी कंट्री है जहां पे सूसाइट करने के लिए मशीन बनाई गई है और कैसे एक ही पेड़ एक या दो तरह के नहीं बलकि 40 तरह का फल देता है और क्या आपको पता है कि जब हम गूगल पर कुछ सर्च करते हैं तो उनके आंसस दूनने के लिए गूगल एक हजर कंप्यूटर का यूज करता है तो आज हम ऐसे ही माइन ब्रोविंग फैक्ट्स के बारे में जानेंगे अगर मैं आपसे पूछो कि इस दुनिया में किताबों की संख्या कितनी है तो आपका जवाब क्या होगा सायद इसका जवाब देना इंपॉसिवल है पर कि आपको पता है कि 2010 में गूगल ने यह पता करने की कोशिज की थी और उनका अनुमान यह है कि इस दुनिया में किताबों की संख्या लगवक 13 करोड है बेलीज एक मातर ऐसा कंट्री है जिसके फ्लैग में टोटल 12 कलर्स है वैसे हर सौ में से 99 देशों के फ्लैग में ब्लू, वाइट और रेड कलर तो होता ही है और सभी देशों में अलग-अलग कार्णों से इस कलर का इस्तेमाल किया जाता है पर मैं आपको बता दो कि जमायका ही एक ऐसा देश है जिसकी फ्लैग में इन तीनो कलर्स में से कोई भी नहीं है जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमें कुछ भी सर्च करना होता है तो हम गूगल का इस्तिमाल करते हैं और गूगल हमें मिनी सकेंट्स में ही आंसर बता देता है पर उसे ऐसा करने के लिए एक हजार कंप्यूटर का यूज करना पड़ता है पर स्वीजलेंड एक ऐसा देश है जहां पे सुसाइट करने वाले लोगों की मदद की जाती है और वहाँ एक ऐसी मसीन भी बनाई गई है जिससे लोग सुसाइट कर सकते हैं और यह मसीन एक मिनट में ही आदमे को खत्म कर देता है जिसमें इंसान बिना दर्द के एक मिनट में ही गुज़र जाता है नमबर 6, दुनिया में एक ऐसा नमबर प्लेट है जो उस गारी से भी ज्यादा महेंगा है और वो नमबर प्लेट है F1 जिसकी कीमत 1500 करोड रुपे है और उस गारी कीमत सिर्फ 20 करोड नमबर 5, 3 of 40 एक ऐसा पेड़ है जिस पर 40 तरह के फन लगते हैं इस पेड़ को बनाने वाले वीजूल आर्ट्स के एक प्रोफेसर है जिनका नाम सैम बॉर्ण एकैन है इस पेड़ को बनाने के लिए उन्होंने ग्राफ्टिंग टेकनोलेजी का इस्तेमाल किया था नमबर 4, क्या आपको पता है कि जब आप जोर से छीकते हैं तो आपकी पसली भी टूर सकती है और यदि आप छीक को रोकने की कोशिस करते हैं तो आपके सिर और गर्दन में रक्त वाहिकाउं को टूर सकता है और आपकी मौत भी हो सकती है 3. क्या आपको पता है कि इंडिया का सबसे महंगा डिवोस रितिक रोशन और सुजैन खान का हुआ था 2. नेपाल एक ऐसा देश से जहां कोई इंडिपेंडेस्ट ये नहीं मनाया जाता क्योंकि नेपाल कभी किसी दूसरे देश का गुलाम बना ही नहीं 1. इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब कर दो